And welcome to learn 7day. इस सीरीज का फोर्थ पार्ट है, फोर्थ पार्ट है और आज लास्ट लेसन है। इसके बाद आपके बच्चों को संपूर्ण फुल ऑफ अल्फ़ाबेटिकल आ जाएँगे और आप भी देखेंगे कि कैसे खेल खेल में बच्चे ने पूरी एबीसीडी अपने आप करवा दी है। वो इतनी राइटिंग भी उसकी सुधर जाएगी यदि मैंने किया है वो स्टेप आप फॉलो करेंगे तभी। आज हम फोर्थ डे की बात कर रहे हैं। चलो आप कोई भी बात करे हुए डिस्कस करे हुए नहीं, हम नेक्स्ट स्टेप पर जाते हैं। आज हम सीखेंगे जिगजैग लाइन। कौन सी लाइन? जिगजैग लाइन। ये तो बच्चों को बहुत अच्छी लगती है, सबसे अधिक मेरे बच्चे को यही लगती थी। आज तक हमने देखा है कौन कौन से स्टेप हमने फॉलो किए। यदि आपने पहले स्टेप वाला वीडियो नहीं देखा है तो आप फिर, फिर, फिर मेरे चैनल पर जाके ये वीडियो ज़रूर देख लेना, क्योंकि ये फॉलो किए बिना यहाँ तक बच्चा नहीं पहुँच सकेगा। फर्स्ट स्टेप में है standing line, sleeping line, second step में है स्लांटिंग लाइन, थर्ड स्टेप में कर्व है और फोर्थ स्टेप में मैंने लिया हुआ है जिगजैग लाइन। ये लाइनिंग बच्चों को खूब बहुत पसंद है, इससे ही और लास्ट में जो बचे कुचे अल्फ़ाबेट है वो उससे पूर्ण हो जाएँगे। तो आज का वीडियो छोटा सा ही लेकिन इतना मज़ेदार है क्योंकि बच्चा इस लाइनिंग से अपना पूरा अल्फ़ाबेट अथवा एबीसीडी पूर्ण कर देगा आज। तो चलो स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने ये क्रिसमस ट्री ड्रॉ किया हुआ है। आपकी ड्राइंग अच्छी है तो मेरे से भी अच्छा बनवाना, और नहीं बना सकते तो कहीं भी हो उसकी पेंट निकाल निकाल देना, जिससे बच्चा आसानी से उस ड्रॉप को मैच किया के करे और ये लाइनिंग पर रीराइट की या ड्रॉप मैच करे, ये ऐसी बनेगी। ओके, उसमें कलर भी आप करवा सकते हो क्रेयॉन से, कोई भी कलर्स उन उनके साथ कर, करना तो उसको अच्छा लगेगा। फिर एक कलर होने के बाद उनको दो तीन दिन के लिए इसकी प्रैक्टिस ज़रूर करवाना, क्योंकि जब इसकी प्रैक्टिस हो जाएगी बच्चा आसानी से इसे कर सकेगा। ये करवाने के बाद ही आप उसको अल्फ़ाबेट से इंट्रोड्यूस करवा सकते हैं। कौन से अल्फ़ाबेट आएँगे तो इसके लिए बचे कुचे ही रहे हैं, N M Z W. Okay, N M Z W, ये तो बच्चा आसानी से कर लेगा। ओके, ये वाला डब्ल्यू, फिर जेड, फिर जेड, फिर आएगा एम और फिर एन। ओके, आप कोई भी लेटर पहले सिखा सकते हो जिससे बच्चा आसानी से कर सकता है। ये वाला लेटर बच्चा पहले सीख जाता, मेरा बच्चा ये लेटर पहला डब्ल्यू वाला वो ऐसे बनाता था, हम्म और एम उल्टा और सीधा, फिर एन, फिर जेड फॉर ज़ीब्रा। यहाँ यहाँ पर एंड आ जाता है अल्फ़ाबेट सीखने का। ए बी सी डी यहाँ पे बच्चा संपूर्ण सीख जाता है। Thank you for watching my video and please subscribe my channel and like button. Bye bye.